नमस्कार स्वागत हैं आपका इंडिये नियूस 28 में आएए बात करते हैं उत्तर प्रदीश की कुछ खास ख़बरों की मतुरा ट्रेन की चपेत में आये व्रिद ने उप्चार की दोरान तोड़ा दम शिनाक्त ना होने पर पुलिस ने शक को पोस्टमातम के लिए भेज दिया यहां एक दिन बाद पोस्टमातम ब्रह पहुँचे परिजनों ने मृतक की शिनाक्त की है इस सूचना पर सोमवार की सुबह एटा जिले के गाउं बिशनपुर निवासी उसके परिवारी जन पोस्टमातम ब्रह पहुचे और मृतक व्रिद की शिनाक्त पचास वर्षिय भानू प्रताप के रूप में की है वही परिवारी जनों का कहना है कि पिछले कई सालों से भानू प्रताप घर पर नहीं रह रहे थे और उन्होंने संथ का चोला धारल कर लिया था जिस वजह से वह मतुरा व्रिंदावन रहते थे तभी कबार उनसे फोन पर बात हुआ करती थी इसी बीच पुलिस ने उनको सूचना दी कि ट्रेन की चपेट में आने से घायल भानू प्रताप की मौत हो गई है वही घटना की संबंध में मृतक की भतीजे ने जानकारी दी मतुरा समवाददाता ब्रिजवीर सिंग जादौन की रिपोर्ट काफी समय से बार गू miret की और उसके बाद हमारे पास सुचना मिलती है कि कल सामगो कि ऐसे बारदा दौय है आप आ जाये तो आज आएक हमने प्रता किया तब उम्रत होग ACT इंपर उसके बार री औरी में एक है है प्रतित हो रहा है कि एक सब्सक्राइब है कि इस तल तो था अच्छा घर्वा कप्ते नहीं रहे थी काफी सालों से नहीं है कि बताये तो अभी आपको बाबाजी थे हां साधु मत मते बच्छा है नहीं कोई साधी मैं इनका बद्धी जाओं